Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
अगर आप भी infinix phone यूज़ करते हैं और आपको यह प्रॉब्लम आ रही है कि screen lock होने के बाद भी data wifi या हॉटस्पॉट चालू करने का ऑप्शन ऊपर से खुल जाता है तो हम इसे कैसे बंद कर सकते हैं? तो सबसे पहले हम screen को lock करते हैं और यहाँ पर हमने पैटर्न lock लगा रखा है। उसके बाद अगर हम यहाँ ऊपर से स्लाइड करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यह पैनल खुल रहा है और यहाँ से हम कुछ भी चालू कर सकते हैं, data wifi या हॉटस्पॉट। तो अभी हम इसको यहाँ से कैसे हटा सकते हैं तो मैं आपको बता दूं, infinix के phone में यह सेटिंग डिफ़ॉल्ट रहती है। हम इस पूरे पैनल को बंद तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ से हॉटस्पॉट या data wifi को हटा सकते हैं ताकि कोई इसे ओपन ना कर पाए। उसके लिए आपको इस पैनल को ओपन करना है। यहाँ पर आपको इस पेन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको जिस भी ऑप्शन को छुपाना है उसे कुछ देर दबाकर रखना होगा। तो जैसे हमको हॉटस्पॉट को छुपाना है तो अभी हम इसे दबा कर रखते हैं। उसके बाद आपको इसे नीचे लाना है और यहाँ पर इसे रख देना है। तो ऐसे ही आप कुछ भी रख सकते हो। तो जैसे हम wifi को रखते हैं तो अभी हम इसे दबाकर नीचे रखते हैं। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। तो अभी हम फिर से screen को lock करते हैं और यहाँ पर हम स्लाइड करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ से हॉटस्पॉट और wifi गायब हो चुके हैं। और अगर आपको उसे वापस लाना है तो आपको फिर से पैटर्न lock खोलना होगा और इस पैनल को ओपन करना है। उसके बाद इस पेन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर हम इसे दबाकर फिर से ऊपर ला सकते हैं और कहीं पर भी छोड़ सकते हैं। और अगर आपसे कोई भी मिस्टेक हो जाती है तो आपको ऊपर तीन डॉट पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको रिसेट पर क्लिक करना है। तो सारे ऑप्शन पहले जैसे हो जाएंगे। तो बस इस वीडियो में इतना ही।